नमस्ते दोस्त, मैं रवि। आज मैं आपको mango grafting का कुछ टाइमिंग बताऊंगा जिससे आप अपने mango grafting ka Sahi timing, सही समय, सही टेक्निक क्या है, इस पे मैं चर्चा करूंगा। अगर आप मेरे video में नए हैं तो लाइक के रेड वाले बटन को सब्सक्राइब करें। अब आपको दिखाने जा रहा हूँ जो हमने ग्राफ्टिंग किया है और नीचे देखिए ब्रांच निकल रहे हैं, ठीक है। उसके ऊपर जो हमने ग्राफ्टिंग किया है वो कैप के अंदर है, हमने कैप को निकाला और देखिए इसमें बद का प्रेशर निकल गया है। और आपको एक बात और दिखा रहा हूँ, जो हमने एक जो ग्राफ्टिंग की है ना, देखिए इस समय आम के पौधे में मोर आ रहे हैं, ठीक है। अब बात आता है ना, mango grafting karte samay किन किन सावधानियों का इसमें आवश्यकता पड़ती है जो mango plant hundred percent success हो। आप पहला नंबर, आप mango plant को ग्राफ्टिंग के लिए एक बेस्ट साइन आपको चाहिए। अब बात आता है ना, साइन कैसा होना चाहिए। साइन ऐसा होना चाहिए जो, जो अब लगे आपको, जो हमने mango plant में जो स्पेशल साइन है, जो बद निकलने वाला हो, अब लग जाए पंद्रह दिन हफ्ते के अंदर उसमें बद निकल जाए, तो उसमें वो एक नुकीला हो जाता है। तो आप समझे हाँ, ये ग्राफ्टिंग के लिए सक्सेस होगा। और जो हमने जो ग्राफ्टिंग किए हैं, ये देखिए अभी इसमें प्रेशर नहीं आए हैं, जिससे आपको हमने पहले भी दिखाया था। ग्राफ्टिंग करने के बाद सारे ब्रांच अच्छे निकल रहे हैं। ये देखिए हमने इस समय ग्राफ्टिंग किए, वो भी हमने पौधे को ये मदर रूट के लिए हम लगा रहे हैं। ये देखिए हमारा पौधे मदर रूट के लिए हैं। अभी मैं इनमें अलग वैरायटियाँ लगा रहा हूँ। ये एक ऐसा टाइमिंग है जो आपका आम महुर रहा है, उनमें से आप चाहें तो कहीं जाएं आम महुरा हुआ है, उनमें एक आध डालियाँ नहीं महुरा है तो आप उसमें से डाली काट के ला के इस प्रकार से ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। मैंने mango plant पे बहुत सारे video अपलोड कर दिए हैं।
मैं रवि, आज मैं आपको देखिए ये आम का मोर क्यों तोड़ा जाता है, आम का मोर तोड़ने से और फ़ायदा क्या होता है, आइए जानें इस video में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, रेड वाला बटन सब्सक्राइब करें। मैं आपका दोस्त रवि। अभी मैं आपको दिखाऊंगा जूम करके जो mango plant है इसका मोर क्यों तोड़, तोड़ा जाता है और तोड़ने से फ़ायदा क्या होता है, इसके बारे में आज मैं बताऊंगा। आप मेरे video में अंत तक बने रहें और जो आपको न समझ में आए तो आप मेरे से कमेंट अवश्य कर सकते हैं।
अगर आपके जो आ, जो ये देखिए मोर है ना, अगर आपके मोर में दाने नहीं बन रहे हैं या आपका जो आम होता है, मैंगो होता है ना, वो ख़राब होता है या सड़ जाता है या आपका मैंगो में कीड़े पड़ जाते हैं, उनका समस्या है तो मेरे से एक बार कमेंट अवश्य कर लीजिए, ठीक है। आइए चलते हैं इस वीडियो में जो हमने आम का मोर क्यों तोड़ा जाता है, आइए इस पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है।
इसलिए तोड़ा जाता है ना, ये देखिए मोर आ गया है, ठीक है। ग्राफ्टिंग के बाद देखिए चार स्टेप का है, अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ गिन के। ये देखिए एक, दो और नीचे देख रहे हैं तीन, एक चार, जो हमने ग्राफ्टिंग किए हैं देखिए वही नीचे हमने ग्राफ्टिंग किया है। चार स्टेप के बाद आपको ज्वाइंट भी दिख रहा है, देखिए जूम करके मैं दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ पे ग्राफ्टिंग किए हैं। और ये ग्राफ्टिंग करने के बाद इसके चार स्टेप ग्रोथ हुआ है, उसके बाद देखिए मोर आ गया है। अब बताता है मोर को क्यों तोड़ा जाए। कभी भी ध्यान दे, जब आप ग्राफ्टेड प्लांट है आपका, जब सिंगल डाली है तो आप मोर को तोड़ सकते हैं। जब मोर तोड़ देंगे तो आप वहाँ देखेंगे पाँच छः न्यू ब्रांच आएंगी। न्यू ब्रांच आएंगी तो आप अगले बार इसमें आप अनगिनत फल प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप फल के लालच में जो मोर है उसको नहीं तोड़ेंगे तो आपका पौधा सूखने के चांसेस आते हैं। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा?